Hi friends, welcome back to our channel Delhi Bites. आज हम बनाने जा रहे हैं chicken fried rice. इसमें हम चिकन की क्वांटिटी अच्छे से डालेंगे, बाज़ार की तरह नहीं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर से क्लिक करें ताकि मेरी वीडियो आपको मिल सके अपलोड करते ही। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। चिकन को हमने अच्छे तरह से वॉश कर लिया है और उसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। अब हम चिकन में एक चम्मच नमक, एक चम्मच काली मिर्च और एक बड़ा चम्मच सोया सॉस डालेंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे 30 मिनट के लिए मैरिनेट होने देंगे। इसे बनाने के लिए हमने एक कटोरी बॉइल्ड राइस लिया है। अब हम दो एग्स को तोड़ लेंगे। इसमें हम आधा चम्मच नमक और थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम वेजिटेबल्स रेडी कर लेंगे। इसमें हम seven eight chopped garlic cloves, थोड़ा सा फाइन स्लाइस्ड अदरक, red green bell peppers, fine chopped onion, थोड़ी सी गाजर, थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन और थोड़ी सी कॉर्न डालेंगे। अब हम एक पैन में दो स्पून ऑयल डालेंगे और उसे अच्छे से गरम कर लेंगे। तेल गरम होने पर हम उसमें एग्स डालेंगे और उसका ऑमलेट बना लेंगे। इसे हम छोटा-छोटा काट लेंगे और साइड में रख लेंगे। अब हम एक पैन में दो स्पून ऑयल डालकर मैरिनेट चिकन को अच्छी तरह से भून लेंगे। चिकन भूनने के बाद हम उसे भी साइड में रख लेंगे। अब हम शुरू करते हैं fried rice बनाना। एक पैन में हम दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और गर्म होने पर हम चॉप्ड गार्लिक डालेंगे। इसमें हम red, green bell pepper, onion, carrot और कॉर्न डालेंगे और इसे हम भूनेंगे। वेजिटेबल्स के हल्का सौते होने पर हम उसमें fried rice ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक टेबलस्पून सोया सॉस और एक टेबलस्पून विनेगर, थोड़ा सा सॉल्ट और ब्लैक पेपर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें चॉप्ड स्प्रिंग अनियन डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। अब लास्ट में हम ऑमलेट और चिकन डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हम स्प्रिंग अनियन से गार्निश करेंगे। अब हमारा chicken fried rice रेडी हो चुका है। क्यों, लग रहा है ना डिलीशियस? अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।